दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल civil site visit में। तो आपके लिए 45 डेज़ की internship जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का नया बैच आ चुका है, आप घर पे बैठ के सीख सकते हो और 100 सीट्स इसके लिए रखी गई हैं। सॉलिट्यूड एजुकेशन ये internship आपको करवाने वाला है। और सबको मैं बता दूं, internship बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर हम इंजीनियरिंग की बात करें, जो ग्रेजुएट हैं, डिप्लोमा वाले हैं, 80 परसेंट civil engineer अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं। किस कारण? उनको नॉलेज नहीं होता कि साइड पे करना क्या है। जो जो प्रैक्टिकल एक्सपोजर या साइट का जो एक्सपोजर मिलता है, वो नॉलेज आपको internship देती है। तो जो स्किल गैप या प्रैक्टिकल नॉलेज रहता है, वो गैप पूरा करता है कौन? ये internship जो रहती है। सामने आप देख रहे हो, lack of skill, lack of guidance, lack of software knowledge, lack of practical knowledge, lack of confidence, इन सब की वजह से आपको जॉब नहीं मिलती है। और internship करते हो तो ये एक ब्रिज बन जाता है जॉब की तरफ, तो ये internship भी आपको हेल्प करेगी। डे वन पे आप सीख सकते हो ड्राइंग रीडिंग, आपको पूरा course दे दिया जाएगा, लेकिन आप स्केड्यूल बना के डे वन से स्टार्ट करिएगा। इंट्रोडक्शन और फाउंडेशन प्लान करो पहले दिन, दूसरे दिन स्ट्रक्चरल और आर्किटेक्चरल ड्राइंग पढ़ो, तीसरे दिन जो सीक्वेंस होता है कंस्ट्रक्शन का वो सीखो, प्री कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, फिर सीक्वेंस ऑफ कंस्ट्रक्शन में ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी क्या होती है। और इस वीडियो की हेल्प से आपको आइडिया भी लगेगा कि आपको इंटरव्यू में क्या क्या आना चाहिए। अगर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आप जा रहे हो, आपको क्या क्या पता होना चाहिए, वो इस वीडियो से आपको पता चलने वाला है। डे फाइव पे आपको बार बेंडिंग स्केड्यूल आना चाहिए, उसमें फाउंडेशन का बीबीएस, कॉलम का बीबीएस, बीम का बीबीएस, ये सब आना चाहिए, स्लैब का बीबीएस, स्टेयर केस का बीबीएस, और फिर एक्सकवेशन का आपको नॉलेज होना चाहिए। और डे इलेवन पे आप एक्सकवेशन का सीखोगे। पीसीसी का मेजरमेंट कैसे लेते हैं, footing RCC, plinth beam RCC, sub structure formwork measurement कैसे होती है, उसका पार्ट वन, फिर उसका पार्ट टू रहेगा। फिर कॉलम फॉर्म वर्क की मेजरमेंट कैसे की जाती है, बीम फॉर्म वर्क की मेजरमेंट कैसे की जाती है, स्लैब फॉर्म वर्क की मेजरमेंट कैसे की जाती है, कॉलम आरसीसी, स्लैब आरसीसी, ये सब चीज़ें सीखने वाले हो। ब्रिक मेजरमेंट डे 22 पे सीखी आप। फिर आपकी अगर हम बात करें डे ट्वेंटी फाइव पे आप प्लास्टर की मेजरमेंट कैसे करते हैं, डे ट्वेंटी सिक्स पे वही, क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें सीखने का होता है। फिर पीओपी की मेजरमेंट कैसे होती है, पीओपी के जो कॉर्निश होते हैं उनकी मेजरमेंट, पुट्टी की मेजरमेंट, बाल पेट मेजरमेंट, बीओक्यू का इंट्रोडक्शन दिया जाएगा, बीओक्यू कैसे बनाते हैं, एसओआर जो है, प्लम्बिंग और सैनिटेशन का नॉलेज, कॉन्ट्रैक्टर का बिलिंग कैसे करते हैं, कितने टाइप के बिल, एब्स्ट्रैक्ट शीट्स, असाइनमेंट्स आपको दी जाएंगे। तो ऐसे करके आपकी 45 डेज़ की internship कंप्लीट हो जाएगी। और ये लाइफ टाइम वैलिडिटी रहेगी इस internship की। ये वीडियोस आपको मिल जाएंगी रिकॉर्डेड, वो आपके पास पूरी लाइफ पड़ी जाएंगी। वैलिड आईएसओ सर्टिफिकेट मिलेगा, रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशन रहेंगे, प्रैक्टिस के लिए मटेरियल आपको दिया जाएगा, डेटा, पीडीएफ, एक्सेल शीट्स दी जाएंगी और real time project based learning रहेगी। बहुत अच्छा मौका है।
सर्टिफिकेट इसमें आपको मिलता है, कुछ ऐसा सर्टिफिकेट रहेगा जिसमें पूरा मेंशन होगा आपको क्या क्या स्किल इसमें कवर हुए और कितने दिन की internship थी। ये अपने कॉलेज में सबमिट कराओ और जॉब इंटरव्यू में दो, बहुत अच्छी चीज़ है। और कलरफुल नोट्स नोट्स रहेंगे तो आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा, कोई बोरी बोरिंग नहीं होगा। आराम से पिक्स के साथ कलरफुल नोट्स होंगे, ईजिली पढ़ के आप आगे बढ़ सकते हो। फिर ये मौका आपको दिया जा रहा है, तीन दिन का ऑफर रहेगा, ये हंड्रेड सीट्स रहेंगी। रेगुलर प्राइस इसका है दस हज़ार रुपया, लेकिन तीन दिन आपको ऑफर तीन दिन का है, आपको सिर्फ कितने में मिलेगी, वन ट्रिपल नाइन में मिलने वाली, एटी परसेंट ऑफ रहने वाला है। इसको अप्लाई करने के लिए आपको ऐप को डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डालूंगा, डायरेक्ट आपको ऐप को डाउनलोड करना है और ये जो internship आपकी हो जाएगी और सीखना आज से ही स्टार्ट हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाके अप्लाई कर लो। बाकी कोई दिक्कत रहती है, ये सामने फ़ोन नंबर है, मेल है, जल्दी जाके अप्लाई कर लो।